Film Fair Award 2024 खत्म हो चुका है जिसकी Complete Winner List को देखकर ऐसा लगता है कि जीरी, फैंस और अपने प्रसनल कलिक्स दोनों कोई प्लीज करने की कोशिस कर रही थी तो आज हम Film Fair Award 2024 के सारे winners के बारे में बात करेंगे पर उससे पहले मेरा नाम है सोनू और आप देख रहे हैं Social Flux सुरुआत हम Best VFX की केटेगरी सिक करेंगे जिसमें SRK की जवान Easy Winner बन जाती है जिस तरीके से Red Chili ने जवान में VFX वर्क किया है वो सच में Impeccable है अब बारी आती है Best Action Film की जिसमें फिर से SRK की जवान ही Winner है हाला कि मुझे Animal से भी बहुत ज़्यादा उमीदे थी लेकिन सायद जवान में ज़्यादा Action से पीसेज है Animal के मुकाबले and Best Sound Design के के टेगरी में Animal एंड सेम मानिक शौ को Joint Winner बनाया गया है Best Production and Best Costume डिजाइन के के टेगरी में भी सेम मानिक शौ को ही Winner बनाया गया है जो 100% Deserving Movie है जिसने भी सेम मानिक शौ देखी है उसे पता होगा कि मुवी में costume and time period की detailing पर कितना ज़्यादा काम किया गया है Best Cinematographic Award Three of Us को मिला है अगर आपने यह मुवी नई देखी है तो सच में आप बहुत ही खूपसूरत Cinematic Experience को मिस कर रहे हैं Best Dialogue के लिए Rocky Rani की प्रेम कहानी को Award मिला है जो मेरे लिए कहीं से भी इस Award के लिए Deserving नहीं है क्योंकि 12th Fail and Three of Us के Dialogue इस मुवी से far better and impactful थे Best Story के कैटेगरी में Joram and OMG 2 को Joint Award मिला है या मेरे लिए बहुत ही सप्राइजिंग था कि 12th Fail को इस कैटेगरी में Nomination भी नहीं मिला था हर्सवर्दन रामेश्वरम को इनिमल के लिए Best Background Score का Award मिला है जो मेरे लिए तो थोड़ी भी सप्राइजिंग बात नहीं थी इनिमल का बीजियम साइद बॉलिवूड सिनेमे का One of the Best बीजियम है हर्सवर्दन का बीजियम इनिमन मुवी का Soul है जिस हिसाब से उन्होंने हर सिचुवेशन को समझ कर बीजियम कंपोस किया है वह सच में प्रीजवर्दी है Best Playback Singer Male and Female Coward फुपिंदर बबन फोर अर्जन वेली एंड सिल्पा राव फोर बेसरम रंग को मिला है स्रिया गोशाल को इस कैटेगरी में तुम क्या मिले एंड वे कमलया दोनों के लिए ही नॉमिनेट किया गया था जो मेरे ख्याल से ज़्यादा डिजर्बिंग थी इस आवर्ड के लिए अमिता बट्याचार्य को तेरे वास्ते के लिए Best Lyrics का आवर्ड मिला है Best Music Album के लिए Animal को आवर्ड मिला है Animal में Actually बहुत ही अच्छे अच्छे गाने हैं जो मुझे यह Deserving Winner लगती है अब हम बात Best Debut Actor Male and Female की करेंगी Film Fair Award की एक Long History रही है इस कैटेगरी में Undeserving Actor को winner मनाने की For example, Ananya Pandey को Student of the Year 2 के लिए यह आवर्ड मिल चुका है और सारा अली खान को किदारनात के लिए भी यह आवर्ड मिल चुका है खैर इस बार Best Debut Actor Male and Female का आवर्ड अद्टिया रावल और अलीजय अगनियप्तुरी को मिला है फर्रे के लिए और बात Best Picture and Director की करें तो इन दोनों में 12th film ने बाजी मारी है विदू विनो चोपरा ने एस डारेक्टर बहुत ही अच्छा काम किया है 12th film में अब बारी आती है Best Actor Female की तो पॉपुलर चोईस में यह आवर्ड रोकी रानी की प्रिम कहानी के लिए आलिया भट को दिया गया है जो मेरे ओपिनियन से अंडिजर्बिन थी आसानी से यह आवर्ड रानी मुखर जी को Miss Chatterjee versus Norway के लिए दिया जा सकता था हाला कि Best Female Actor Critic Choice में यह आवर्ड रानी मुखर जी को ही मिला है बट रानी मुखर जी दोनों ही केटेगरी में यह आवर्ड डिजर्ब करती थी अब आखिर में आते हैं Best Male Actor पर जिसमें पॉपुलर केटेगरी में यह आवर्ड रन्बीर कपूर को इनमेल के लिए दिया गया है वह ही Critics Choice की बात करें तो 12th fail के लिए विकरान को यह आवर्ड मिला है और मेरे क्याल से दोनों ही एक्टर equally deserving है इस आवर्ड के लिए हमने देखा है कि रन्बीर कपूर ने कैसे अपना transformation किया था बिल्कुल एक ऐसा beast बनने के लिए जिसे किसी को मारने में थोड़ा भी अपसोस नहीं होता और विकरान्त का performance ऐसा है जिसको वर्ड में आप describe नहीं कर सकते उन्होंने अपने character के हर nuance पर काम किया था throughout the movie विकरान्त ने जैसी अपनी acting range दिखाई है 12th film में उसके बारे में बात साइद fans सालों तक करेंगे तो यह थी complete list film fair award की वैसे आपका क्या opinion है इन winners पर हमें comment box में जरूर बताईएगा